Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Aditya Birla Capital के बारे में, जिसे हम सब लोग AB CAPITAL के नाम से भी जानते हैं। तो गाइस, अगर देखा जाए तो इन्वेस्ट करने के लिए सबसे सही स्टॉक है और अभी तो गिरते मार्केट में इसे ज़रूर खरीदना चाहिए। तो गाइस, ऐसा इसलिए क्योंकि इसके लेवल्स अगर देखे जाए तो एक परफेक्ट टाइम पर आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि सही समय है यहाँ पर इन्वेस्ट करने के लिए AB CAPITAL में। तो गाइस, क्यों सही समय है और क्या रिटर्न दिए हैं स्टॉक ने वो हम देखेंगे और इसका जो चार्ट है वो भी हम देखेंगे। तो गाइस, यहाँ पर काफ़ी कुछ बातें होंगी AB CAPITAL को लेके। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, अगर देखा जाए Aditya Birla Capital Ltd एक बिरला ग्रुप का एक दमदार शेयर है और देखा जाए कहाँ पर ये स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी, एक सौ चौदह रुपये अस्सी पैसे पे इसने क्लोजिंग दी है। आठ रुपये पचास पैसे तक स्टॉक गिर गया है छः पॉइंट उन्नबे प्रतिशत के हिसाब से। इसमें गिरावट आज देखने को हमें मिली। बट गाइस, यहाँ पर अगर देखा जाए स्टॉक ने यहाँ पर काफ़ी तगड़े रिटर्न दिए हैं। Aditya Birla Capital underlying earning growth outpaced the respectable return generate for share holders over the past year. अगर देखा जाए तो यहाँ पर आदित्य बिरला ने अब पिछले साल के मुकाबले, पिछले साल अगर देखा जाए तो यहाँ पर 33% रिटर्न दिया था, जो बढ़कर इस साल 43% हो गया है। तो यानी अगर देखा जाए तो स्टॉक पिछले, अपने पिछले साल से इस साल काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो गाइस, क्यों ना हम ऐसे ही स्टॉक में इन्वेस्ट करें जो हमें टाइम टू टाइम अच्छे रिटर्न देते हो और बिल्कुल यहाँ पर बिना गिरे। तो यहाँ देख लो तो स्टॉक में एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो गाइस, एक परफेक्ट टाइम मैं क्यों बोल रहा हूँ, एक सही समय मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर देखा जाए डे वन टाइम फ्रेम पर स्टॉक एक बिल्कुल एक रेंज में ऊपर गया था, बिल्कुल एक रैली हमें देखने को मिली थी क्योंकि काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए थे। 93 पर हमें एक बड़ा ब्रेकआउट मिला था। तो उस ब्रेकआउट कैसे मिला था वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले इस चीज़ को हम डिस्कस कर लेते हैं। 93 पर ब्रेकआउट के बाद एक अच्छी रैली हमें देखने को मिली। उसके बाद स्टॉक ने एक रेजिस्टेंस लिया इस पर्टिकुलर लेवल पे, फिर उसके बाद वो नीचे आता गया, नीचे आता गया, फिर एक परफेक्ट रेजिस्टेंस लेवल हमें यहाँ पर मिल गया था और हमें सपोर्ट लेवल नहीं मिल रहा था गाइस, तो हमें सपोर्ट लेवल मिला यहाँ पर। तो बिल्कुल यहाँ पर एक पैटर्न हमें मिल गया और इसी पैटर्न के हिसाब से हम चल रहे थे कि स्टॉक बिल्कुल यहाँ पर चल रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, तो हम वेट करेंगे ब्रेकआउट का। तो गाइस, जब हमें इस लेवल पे ब्रेकआउट मिला था तो हमने तभी बोल दिया था बाय करने के लिए। जो हमारे व्यूवर्स हैं उन्होंने अगर वीडियो देखा होगा, बाय किया होगा, तो उन्होंने अच्छे रिटर्न्स कमाए होंगे। और मैंने बोला था वही हमारा 100% कैपिटल को कैसे यूज़ किया जाता है, वही फार्मूला हमने बताया था।
तो आपको वैसे ही फॉर्मूले अगर चाहिए गाइस तो बिल्कुल आप हमारे telegram चैनल पर ज्वाइन हो सकते हो, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। तो यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर मैंने बाय करने के लिए बोला था, अपना 25% कैपिटल का यहाँ पर मैंने इन्वेस्ट करने के लिए बोला था। अगर 25% आप इन्वेस्ट करते हो और इस पर्टिकुलर लेवल को भी अगर ब्रेकआउट दे देता है तो बिल्कुल आप अपना 75% इन्वेस्ट कर सकते हो। बट ये रिटेस्ट करता है तो आप बिल्कुल रिटेस्ट रिट्रेसमेंट के टाइम अपना 25% इन्वेस्ट कर सकते हो। और गाइज़ यहाँ पर अच्छा रिटर्न उसने दिया भी, बट अगर देखा जाए तो मार्केट डाउन हो रहा है, मार्केट डे बाय डे काफ़ी तगड़ा गिर रहा है गाइज़, तो वही हिसाब से इसमें भी गिरावट हमें देखने को मिली। बट यहाँ पर मैंने पहले ही बोल के रखा था कि अगर कुछ होता है तो इसी लेवल को ये टच करके रिटर्न आएगा, वही आप देख सकते हो उसी लेवल को टच करके नीचे आ रहा है। सो गाइस यहाँ पर मैं सही टाइम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब देखा जाए तो यहाँ पर इस लेवल के नीचे अगर ये जाता है तो बड़ी गिरावट पॉसिबल है, बट अगर मार्केट अच्छा परफॉर्म करने लग जाता है फिर से तो यहाँ पर इसके पास एक लेवल ए भी है, क्योंकि इसी लेवल से ऊपर गया था और इसी लेवल से फिर से ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो गाइस इसीलिए ये सही समय है इन्वेस्ट करने के लिए। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो टारगेट आप 140 का तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से रख ही सकते हो, बट वही अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पर 93 के हिसाब से मैंने ब्रेकआउट इसलिए बोला था, 93 रुपीज़ पे हमें मिला था ब्रेकआउट। यहाँ पर यहाँ पर भी एक हमें पैटर्न मिला था और मैंने बोला था कि यहाँ पर भी बाय करने के लिए। उसके बाद स्टॉक में अच्छा मोमेंटम आया, फिर इसने इस लेवल पर सपोर्ट लेके ये ऊपर की ओर जा रहा है। तो यहाँ पर आपको वो लेवल समझ में आएगा गाइस कि ये स्टॉक अगर देखो तो इस लेवल पे, इस रेंज पे यह सपोर्ट ले रहा है तो यहीं से ऊपर जाएगा, बट उसको भी अगर ब्रेक कर देता है तो आपको थोड़ा वेट करना होगा। तो गाइस यहाँ पर परफेक्ट लेवल्स हैं जो हमने आपके साथ शेयर किया है। तो अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पर हमने रखा है दो सौ छप्पन रुपये का target. As a long term के हिसाब से दो सौ छप्पन रुपये का टारगेट यहाँ पर सफिशिएंट है, क्योंकि अगर यहाँ से ये स्टॉक नीचे आया था इसीलिए हमने यही लेवल यहाँ पर टारगेट के लिए रखा है। तो गाइस बिल्कुल हम वेट करेंगे हमारे टारगेट को यहाँ पर। तो गाइस आप अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ही ये स्टॉक आपके लिए है। ऐसा नहीं है कि अगर ये शॉर्ट टर्म के हिसाब से आपने इन्वेस्ट किया तो ये रिटर्न देगा, बट अगर देखा जाए तो इस लेवल पे ये सपोर्ट ले रहा है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखो तो इस लेवल पे कंसोलिडेट किया था काफ़ी दिनों तक, फिर ही ये नीचे आया था, बट यहाँ पर ये बिल्कुल इस लेवल पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाने के लिए रेडी है गाइस, तो बिल्कुल आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। सो गाइस यहाँ पर मैंने आपको, I hope मैंने आपके डाउट क्लियर किए होंगे। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो पिछले टाइम से स्टॉक में काफ़ी गिरावट है, पाँच दिनों में ही अगर देखो तो सत्रह रुपये सत्तर पैसे तक स्टॉक ऑलरेडी गिर चुका है thirteen point thirty six percent के हिसाब से। वही अगर देखा जाए एक महीने में स्टॉक चार रुपये तीस पैसे तक गिरा है और three point sixty one percent के हिसाब से छः महीने में दो रुपये। तो स्टॉक में अगर देखा जाए तो ये गिरावट कुछ ही नहीं है।
मार्केट कैप क्या है गाइस, तो सत्ताईस पॉइंट पिचहत्तर हज़ार करोड़ का स्टॉक का है मार्केट कैप, जो कि बिल्कुल एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। पी रेशियो 20.69 का है और आज अगर देखा जाए एक सौ तीस रुपये, एक सौ तेईस रुपये तीस पैसे पे स्टॉक ट्रेड करने वाला स्टॉक 113 का लो लगा दिया था। अगर इसका 52 वीक्स का हाई जैसे मैंने बोला 139, 140 के आसपास का है, तो वही हमारा फर्स्ट टारगेट आप रख सकते हो। अठहत्तर रुपये पिचासी पैसे का लो है, तो अच्छे रिटर्न स्टॉक ने ऑलरेडी दे चुका है। और ये जो मैंने आपको चीज़ बताई तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, क्योंकि शेयर होल्डर्स को काफ़ी अगर देखा जाए तो इम्प्रेसिव यहाँ पर स्टॉक रहा है, काफ़ी इम्प्रेस किया है इसने शेयर होल्डर्स को भी। सो गाइस आज के अगर रेजिस्टेंस देखें तो यहाँ पर एक सौ छब्बीस रुपये का था फर्स्ट वाला, सेकंड था एक सौ उनतीस रुपये का, थर्ड था एक सौ इकतीस रुपये का। सपोर्ट लेवल्स अगर देखा जाए तो यहाँ पर सारे सपोर्ट लेवल्स इसने आज ब्रेक कर दिए थे। वही गाइस अगर देखा जाए यहाँ पर शेयर होल्डिंग पे, यहाँ पर सॉरी गाइस प्राइस परफॉर्मेंस क्या है तो अपसाइड डाउन इसमें है, बट अगर देखा जाए तो अच्छा मोमेंटम फिर से आ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट डाउन है तो स्टॉक ऑब्वियसली गाइस डाउन होंगे ही होंगे। वन वीक का अगर प्राइस परफॉर्मेंस आप देखो तो तेरह पॉइंट बाईस प्रतिशत है, जो कि है माइनस में। वन मंथ का zero point ninety one percent है माइनस में। थ्री मंथ्स का अगर देखा जाए fourteen point sixteen percent plus में है। ईयर एंड हाफ का seven point twenty six percent minus में है। वन ईयर का देखा जाए thirty two point eighty three percent plus में है और थ्री इयर्स का है twenty eight point forty five percent. वही गाइस अगर देखो तो यहाँ पर क्या है ना, यहाँ पर वॉल्यूम्स है तो आज वॉल्यूम्स तगड़ा था, 62 लाख के आसपास का वॉल्यूम्स था। एस्टरडे की बात करूँ तो 51 लाख के आसपास का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है और 17 का है, 17 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वही अगर देखें वन वीक में अगर एवरेज तो 44 लाख का ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगा और 14 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में 68 लाख का ट्रेड वैल्यू है और 23 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो गाइस अगर देखें ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी तो काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं और बिल्कुल यहाँ पर इम्प्रूवमेंट हो रहा है। वही गाइस आगे बढ़ते हैं और देखते हैं रेवेन्यूज़ को। तो स्टॉक का रेवेन्यू ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छे दिए हैं। 2017 के अगर देख ले रेवेन्यू तो 5,823 करोड़ था, वही 2018 में बढ़कर ये कितना हो गया गाइस, ये बिल्कुल 11,523 करोड़ हो गया। वही अगर देखा जाए 2019 का तो 15,163 करोड़, 2020 में और बढ़ा और हो गया 16,691 करोड़ और 2021 में फिर से बढ़ गया और देख सकते हो आप बिल्कुल तगड़े यहाँ पर रेवेन्यू बढ़ा है उन्नीस हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़। तो गाइस बिल्कुल एक कंसिस्टेंट तरीके से आगे बढ़ रहा है। साथ ही अगर बात करूँ इसके नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट 2017 में हाईएस्ट था, कितना छः सौ इक्यानवे करोड़। फिर उसके बाद ये थोड़ा डाउन आते गया, 2018 में 517 करोड़, 2019 में पाँच सौ पिचासी करोड़, 2020 में 615 करोड़ और 2021 में आप देख सकते हो गैस इसने जो लेवल्स थे यहाँ पर जो इसके लेवल्स थे तो उसे क्रॉस कर दिया और बिल्कुल टॉप पर चले गया है। यहाँ पर आप देखो तो आठ सौ सैंतीस करोड़ का इसने नेट प्रॉफिट गेन किया है। तो बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक का जो यहाँ पर रेवेन्यूज नेट प्रॉफिट है तगड़े हैं। और गाइस वही अगर देखो तो यहाँ पर क्या होल्डिंग है, प्रमोटर्स की होल्डिंग है 71.03% की, एफ I S की होल्डिंग कितनी है 2.44%, एफ I S अपनी होल्डिंग इसमें बढ़ा रहा है और डी I S की होल्डिंग कितनी है 11.5%। हालांकि डी I S अपनी होल्डिंग इसमें भले ही घटा रहा हो पर एफ I S अपनी होल्डिंग यहाँ पर बढ़ा रहे हैं और यहाँ पर आने वाले टाइम में होल्डिंग और बढ़ सकती है। और गाइस पब्लिक होल्डिंग भी अगर मैं दे बताऊँ तो यहाँ पर 15.03% के हैं। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर इन्वेस्ट करने के लिए सबसे सही शेयर ये इसीलिए है। तो आपको अगर ए बी कैपिटल के बारे में ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और टेलीग्राम को ज्वाइन करना हो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ तो ज्वाइन कर सकते हो। Thank you.